हेलो दोस्तों वेलकम आप सभी का आपके अपनी चैनल डेल्टा टेडिंग ऑफिशल में तो चली इस वीडियो में बात करेंगे कि निफ्टी का वेटनजडे के दिन का इंटर डे का मुव्मेंट कैस था और उसे अपन कैसे कैप्चेर कर सकते थे और उसके बाद बात करेंगे फ्राइटी के लिए इंटरेटी के लिए इससे कौन से इंपॉर्ट लेवल सपन को देखने को मिल सकते हैं जिनके ब्रेक आट ये ब्रेकडाउन पर एक अपन को बहुत अच्छी टेंडिंग मूव देखने को मिल सकती है तो चली इस प्राइज एक्शन वाली अनलिसिस में हम डिसकस करते हैं तो ऐसे एडुकेशनल के लिए हमारे यूट्व चैनल को जरूर सब्सक्राइब दोस्तों अभी पना है निफ्टी के फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम के चार्ट में और वेड़नस डे के दिन एक अपन को गैप आप ओपनिंग देखने हो मिली थी व चोटा से देखने हो मिला अराउंड 28 पॉंट्स के आसपास का उसके बाद देखेंगे तो फिर समें थोड़ सा वॉलाटायल मुएंटम देखने हो मिला और तीन बजी के कैंडल फिर समें एक उपर का मुएंटम पर उपर के लेवल से सस्टेन नहीं होने कारेंट एक वापस अब चलते हैं ये चलते हैं डैली टाइम फ्रेम में और वहां देखेंगे कि लॉंग टाइम फ्रेम में करा क्या सघ्विकश से और देखने हो खि sì जो Wednesday की candle देखने हो मुली है वो एक हमें inside candle pattern देखने को मिल रहा है तो अब जो important level है वो है high level जो की है 22,775 का level अगर इसका एक अच्छा हमें bullish candle से breakout देखने हो मिलता है तो एक हमें बहुत अच्छा momentum आपसाइड में देखने हो मिल सकता है जिसमें के आने वाले दिनों में हमें 23 3000 के psychological level तक का भी momentum देखने को मिल सकता है डाउंसाइड के momentum की बात करें तो जब तक 22,500 के psychological level के नीचे हमें closing देखने हो नहीं मिलेगी daily time frame में इसके नीचे हमें एक panic selling देखने को मिल सकती है जिसमें के फिर support यह वाल level अपन को देखने को मिल सकता है जो की है 22,300 के level और जब त तो यहां पर एक अपन को volatile momentum देखने को मिल सकता है तो यह था निफ्टी का daily time frame analysis के अपन को आने वाले दिनों में कैसा क्या moment और कहां तक के target देखने को मिल सकते हैं अब चली चलते है 15 minutes के time frame में और वहां discuss करेंगे Friday के लिए intraday के लिए important levels तो दोस्तों अपना आगे 15 minutes के time frame के chart में सबसे पहले अपन बात करें कि upside की moment अपन को कहां देखने को मिलेगी upside में अगर यह वाल level breakout करें जो कि है 22,775 का level तो इसके उपर एक अपन को bullish momentum देखने को मिल सकता है जिसमें कि जो अपना first target रहेगा वह रगा पहले 22,850 के आसपास का level और अगर इसको ब्रेक 23,100 के आसपास का level तो यह कुछ important levels थे upside में अगर 22,775 के level को upside में breakout करता है nifty तो अब चली देखते है downside की movement अपन को कहां देखने को मिलेगी downside की momentum अपन को तभी देखने मिलेगा जब इस level के नीचे हमें sustain होते ही देखने मिले जो कि है 22,673 का level अगर इसके नीचे जाता है तो एक हमें downside का momentum देखने को मिल सकता है nifty में जिसमें की first target यह वाल level जो कि है 22,600 के level और अगर इसको भी breakdown करता है तो सीधे फिर अपना अगला target 22,550 का देखने को मिल सकता है और जो अपना third target रहेगा वो रहेगा फिर सीधे 22,500 का psychological level और अपना final target रहेगा यह वाला swing level जो कि है 22 22,430 के आसपास का तो यह कुछ important levels थे downside में अगर 22,673 के level को downside में breakdown करता है nifty तो अगर nifty इस range में momentum करे जो कि यह वाल निस तो यहाँ प एक अपन को sideways momentum देखने को मिल सकता है और ऐसे sideways momentum में अपन को सिफ premium decay ही देखने को मिलेगा तो इसलिए ऐसे zone में trade करने से बचे और किसी directional move के लिए या तो पहले पने इस level के breakout होने के बेट करेंगे जो कि है 22,775 का level upside में या फ़र downside में 22,673 का level breakdown करे तो एक हमें बहुत अच्छे training move देखने को मिल सकती है जिस तरफ भी breakout ये breakdown करे nifty अब चली देखते हैं को important trail line मन के आ रही है कि तो उसे भी पर mark करनी कोशिश करें downside से एक अपन को trail line मनते ही देखने को मिल लिए जिसको अगर अपनी इस point से बनाना शुरू करेंगे और ऐसे extent कर देंगे तो एक अपन को बहुत अच्छे trail line downside में बनते ही देखने को मिल रही है तो अगर इस trail line का breakdown करें साथ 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 22,673 का level भी breakdown हो तो एक अपन को बहुत अगर यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब करने मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जयन जयवारे